hello dosto, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों, आज की रेसिपी खास है क्योंकि आज की रेसिपी में मैं आपके साथ mushroom ki sabji शेयर करने वाली हूँ। ये रेसिपी आपको अच्छी लगेगी तो ज़रूर एक लाइक कर दीजिएगा और कमेंट भी कर दीजिएगा, और नए हो मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए, मैंने mashroom धो के और अच्छे से सुखा लिए हैं। किचन टॉवेल के हेल्प से मैंने पोंछ लिए हैं mashroom को, और आपने अच्छे से धो लेना है। इसे मैं छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लूँगी और आपकी मर्ज़ी, आप चाहे तो बड़े-बड़े पीसेस में भी कट कर सकते हो। तो मैं कट कर लूँगी। और यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, मैंने कढ़ाई भी चढ़ा दी है गैस पे और उसमें ऑयल डाल दिया है। ऑयल डालने के बाद इसमें मैंने जीरा डाल दिया है और ये मैं मसाला प्रिपेयर कर रही हूँ और मैं कढ़ी बनाने वाली हूँ mashroom की। तो यहाँ पे मैंने प्याज डाल दिए हैं, चाहे आप बड़े-बड़े भी प्याज काट के डाल सकते हो। तो यहाँ पे मैंने छोटे-छोटे प्याज काटे हुए हैं, हमें वैसे भी ग्राइंड करना है। तो यहाँ पे 10-12 लहसुन की कलियाँ और अदरक, ये भी दोनों मैंने डाल दिया है। इसे अच्छे से आपको मिक्स करना है और थोड़ा पका लेना है। इसके बाद आप टोमेटो इसमें डालेंगे। तो मैंने तीन प्याज लिए हुए हैं और तीन टोमेटो लिए हुए हैं। तो इसे आपको ढक के पकाना है। ढक के पकाएंगे तो जल्दी पक जाएगा और जल्दी हमारी रेसिपी रेडी हो जाएगी। तो यहाँ पे मैं चेक भी करती रहूँगी बीच-बीच में कि हमारा मसाला पका है कि नहीं। तो देखिए, ये रेसिपी बहुत अच्छी बनी थी और ख़ास करके मेरे ससुर जी को ये रेसिपी बहुत अच्छी लगी थी। तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा घर पे अपने और मेरे साथ फीडबैक अपना शेयर करिएगा। तो उसी कढ़ाई में मैंने और थोड़ा सा तेल डाल दिया है और उसके बाद जो mashroom मैंने काट के रखे थे वो उसमें ऐड कर दिया है। उसके बाद उसे अच्छे से चला लेना है और थो-, थोड़ा सा उसे तेल में भून लेना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। देखिए मैंने निकाल भी दिए हैं और उसी कढ़ाई में मैं वटाना भी डाल दूंगी और थोड़ा फ्राई कर लूँगी। थोड़ा ही तेल डालने वाली हूँ क्योंकि ऑयल की मात्रा बहुत ज़्यादा हो गई थी, तो आप थोड़ा ऑयल कम डालिएगा। मटर भी अच्छे से फ्राई कर लिए हैं ऑयल में और मैं डीप फ्राई नहीं किए हैं, तो थोड़े ही तेल में मैंने फ्राई किए हैं। और जो मैंने मसाला बना कर रखा था उसे मैं ठंडा होने के लिए रखी थी, उसके बाद मैंने ग्राइंड कर लिया था। तो चलिए सब्जी बनाना स्टार्ट करते हैं। कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया था। तेल गर्म होने के बाद इसमें मैंने तेज पत्ता और लवंग और काली मिर्च डाल दी थी। वो थोड़ा तड़कने, वो थोड़ा कलर चेंज होने के बाद मैंने सारा मसाला डाल दिया। हमने ऑनियन, टोमेटो, लहसुन और अदरक का पेस्ट बनाया था, वो इसमें मैंने ऐड कर दिया। ऐड करने के बाद आपने इसे पका लेना है अच्छे से। जब तक साइड साइड से ऑयल नहीं छूटने लग जाता तब तक आपने पका लेना है। इसके बाद मैं मसाला दिखा देती हूँ। यहाँ पे मैंने लाल मिर्च ली है और मटन मसाला लिया है, हल्दी मसाला लिया है और जीरा और जीरा और धनिया का पाउडर लिया हुआ है और चिकन मसाला लिया है। तो यहाँ पे मैंने मटर मसाला और चिकन मसाला ये दो चीज़ ज़्यादा ऐड की हुई है। इसे भी डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे भी अच्छे से पका लेंगे। तो देखिए मैं कैसे चला रही हूँ और प्लीज़ दोस्तों ट्राई करिएगा, बहुत अच्छी सब्जी बनी थी। तो यहाँ पे मैं देखिए थोड़ा पानी जो लगा था ग्राइंडर में उसे उसमें पानी डाल के वो भी पानी मैंने ऐड कर दिया। तो मैं ढक ढक के ही पकाती हूँ। तो आप चाहे तो खुले भी पका सकते हो, पर ढक के पकाने से जल्दी बन जाती है सब्जी। तो अब मसाला आधा से मसाला आधे से ज़्यादा पक चुका है, इसमें हम मटर डाल देंगे। मटर भी मसाले के साथ पक जाएगा। तो यहाँ पे मटर डाल के मैंने मिक्स कर लिया था और थोड़े टाइम उसे भी पका लिया था। इसमें मैंने पानी ऐड कर दिया है। आप अपने फैमिली के अकॉर्डिंग पानी ऐड करें, मैं अपने फैमिली के अकॉर्डिंग पानी ऐड कर दी हूँ। तो मुझे जितना चाहिए पानी मैंने उसमें ऐड कर दिया है। बहुत टेस्टी बनी थी और मैं यहाँ पे कसूरी मेथी ऐड कर दिया है मैंने थोड़ा सा। कसूरी मेथी ऐड करने के बाद आपने वापस से चला लेना है। और मैं यहाँ पे एडिटिंग कर रही हूँ तो मेरे मुंह में पानी आ गया देख के, इतनी मस्त सब्जी बनी थी, बहुत स्वादिष्ट थी सब्जी। देखिए दोस्तों मैंने ढक्कन लगा दिया है। दोस्तों मैंने इसमें mashroom भी डाल दिया था, वो क्लिप मुझसे मिस हो गई। तो आपने जब मटर डालते हैं उसके बाद थोड़ा पकाने के बाद mashroom भी डाल देना है और मसाले के साथ उसे भी चला लेना है। तो यहाँ पे देखिए मेरी सब्जी उबल रही है। तो आप याद रखिएगा मटर डालने के बाद आपको मटर डालने के बाद आपको mashroom डालना है। तो यहाँ पे मेरे पास थोड़ा cheese था तो मैं ऊपर से cheese भी डालने वाली हूँ। और cheese डालने के बाद इतना अच्छा स्वाद आया था, बहुत डिलीशियस बनी थी सब्जी। तो प्लीज़ ट्राई करिएगा आप भी घर पे बना के। तो चलिए अब आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.